नमस्कार and welcome you all at Indo Pathshala. आज का टॉपिक है हमारे पास musician and instruments. चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, Pandit Ravishankar is related to which musical instruments? तो इनका आंसर है आपके पास, ये बजाते थे आपका सितार। ठीक है, इनके हाथ में है, आप इसको देख सकते हैं। वहीं देखोगे तो इनको अवार्ड मिल चुका है भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड यानी कि भारत रत्न 1999 में। वहीं पद्म विभूषण मिला था 1981 में, पद्म भूषण 1967 और संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी मिला है 1962 में। नेक्स्ट है, with which of the following musical instruments was the musical musician Palghat Mani Iyer associated? तो ये हैं पालघाट मणि अय्यर जी, इनका संबंध है आपका मृदंगम से। ठीक है, तो ये मृदंगम है इनके हाथ में रखा हुआ, ये बजाते हैं इसको। नेक्स्ट है, Arvind Parikh is associated with which musical instrument? तो इनका संबंध है आपका सितार से। ओके, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Bharat Ratna awardee was famous as Carnatic classical vocalist? तो ये कौन है? एम एस सुब्बलक्ष्मी जी हैं। तो she was the first musical musician ever to be awarded the Bharat Ratna.
M S Subbulakshmi got Bharat Ratna in which year? तो ये बहुत ही फेमस हैं, इनको मिला था 1998 में भारत रत्न। इनके एक्स्ट्रा में आप देख सकते हैं नॉलेज में इनको एसोसिएट किया जाता है तनपुरा से, यानी कि ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसको कहते हैं तनपुरा और ये इसी से एसोसिएटेड हैं। साथ ही ये फर्स्ट इंडियन भी हैं, मतलब फर्स्ट इंडियन Musician हैं जिनको जिन्होंने रिसीव किया था रेमन मैग्सेसे 1974 में। ठीक है, Zia Mohiuddin Dagar is related to which musical instrument? तो ये हैं वीणा, तो ये वीणा बजाते हैं डागर जी। यहाँ पे आप देखेंगे कुछ अदर Musician जो यही वीणा बजाते हैं, उसमें नाम है ज़िया मोहिउद्दीन डागर का। उसके अलावा अय्यागरी साम अय्यागरी श्याम सुंदरम और दोराई स्वामी अयंगर, ये भी हैं जो कि वीणा ही बजाते हैं। नेक्स्ट है, which musical instrument is Bismillah Khan related? तो बिस्मिल्लाह खान किससे संबंधित हैं? इसका आंसर है आपके पास शहनाई, तो वो शहनाई बजाते थे। यहाँ पे आप देखेंगे, खैर देखिए ये सबको पता है पर क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। तो बिस्मिल्लाह खान ये बनारस घराने से संबंधित हैं, पहली बात। इसके अलावा इनको भारत रत्न मिला था 2001 में, पद्म विभूषण मिला था 1980 में, पद्म भूषण मिला था 1968 में, पद्मश्री मिला है 1961 में। और कुछ अदर जो शहनाई प्लेयर हैं उनमें फेमस हैं आपके दयाशंकर जगन्नाथ, उसके साथ ही हैं अली अहमद हुसैन खान। नेक्स्ट है, Zakir Hussain is related to which musical instrument? तो जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? इसका आंसर है आपके पास तबला, वो तबला बजाते थे।
इसमें आप देखेंगे कि जाकिर हुसैन जो हैं इनको अवार्ड किया गया था पद्मश्री से 1988 में और पद्म भूषण मिला इनको 2002 में। पद्म विभूषण 2023 में ही मिला है। कुछ अदर तबला प्लेयर हैं आपके पास लतीफ़ खान, अल्लाह रखा खान, किशन महाराज और सुखविंदर सिंह। ये कुछ स्पेशल नाम हैं, इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है Pandit Ravishankar is associated with which musical instrument. इनका जो नाम है वो है आपके पास सितार, तो वो सितार बजाते थे पंडित रविशंकर। भारत रत्न मिला था इनको 1999 में, इसको याद रखना है आपको। भारत रत्न वाले सारे इंपॉर्टेंट हैं, अक्सर जिस पेपर में हिंदी पूछी जाती है और जी के भी नॉर्मली है वहाँ पे पूछा जा सकता है, पर हिंदी वाले पेपर में अक्सर ऐसा पूछ लिया जाता है। तो भारत रत्न में 1999 में इनको मिला था। इसके अलावा पद्म विभूषण मिला इनको 1981 में, पद्म भूषण मिला 1967 में। वहीं इनको भी रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है जो कि 1992 का है। इसके अलावा इनको कालिदास सम्मान मिला है 1987 टू 1988 के बीच में। ओके, नेक्स्ट है Hari Prasad Chaurasia is associated with which musical instrument. तो इसका आंसर है फ्लूट, तो वो फ्लूट बजाते थे। वहीं आप देखेंगे हरि प्रसाद चौरसिया जी के बारे में तो इनको पद्म भूषण मिला है 1992 में, पद्म विभूषण 2000 में। कुछ अदर फ्लूट प्लेयर हैं आपके पास पन्नालाल घोष, वी कुंजमानी। इसके अलावा आपके पास हैं एन नीला और ये हैं आपके पास राजेंद्र कुलकर्णी। ठीक है, तो इनके नाम आपको याद रखने हैं। Next, Amjad Ali Khan is associated with which musical instrument. Amjad Khan का संबंध है आपके पास सरोद से। तो कुछ अद कुछ जो आपके एक्स्ट्रा सरोद प्लेयर हैं जो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं इन्हीं की तरह, वो है आपके पास अलाउद्दीन खान, हाफिज़ खान, जरीन दारूवाला, मुकेश शर्मा और अली अकबर खान। ठीक है, इनके नाम आप ना अपने जो नोट्स मिलेंगे या फिर जो आप पीपीटी यूज़ करेंगे उसकी हार्ड कॉपी निकलवा लेना और तीन चार बार आप कंटिन्यू बातों में किसी डिस्कस करोगे, कन्वर्जेशन करोगे, बार बार हंसी मजाक में पूछोगे ना तो भी आपको याद हो जाएंगे। और ये करने ज़रूरी हैं तो प्लीज़ कर लेना। आजकल एसएससी इस तरह के ही क्वेश्चन पे जा रही है, वो ऐसे ही क्वेश्चन पूछती है गंदे गंदे। नेक्स्ट है Bhimsen Joshi is related to which musical instrument. Here is the answer. तो ये बजाते हैं आपका हारमोनियम और तनपुरा। पंडित भीमसेन जोशी, ये इनका संबंध किराना घराना से है। वहीं आप देखेंगे तो पद्मश्री मिला था इनको 1972 में, पद्म भूषण मिला 1985 में, पद्म विभूषण मिला 1999 में। इसके अलावा भारत रत्न भी इनको मिल चुका है 2008 में। तो भारत रत्न वाले तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, एज ए एग्जामिनर आप देखोगे तो वो मतलब क्रीमी जो क्रीम लेयर में आ रहे हैं ना उनको उठाएगा। तो क्रीम लेयर में उसकी नज़र पहले उन पे जाएगी जिनको भारत रत्न भी मिल चुका है, क्योंकि बहुत मतलब one of the most इंपॉर्टेंट आपका ये अवार्ड है, तो इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। पहला अवार्ड यही माना जाता है, सबसे बड़ा अवार्ड यही है, तो ये क्रीम लेयर वाले हो जाते हैं, इनको याद करना जरूरी है। नेक्स्ट आपके पास Shiv Kumar Sharma is related to which musical instrument? तो उसका आंसर है आपके पास संतूर बजाते थे शिव कुमार शर्मा। इसमें आप देखेंगे शिव कुमार शर्मा ये संतूर प्लेयर हैं और इनको संगीत अकेडमी अवार्ड मिला था 1986 में, पद्म भूषण मिला 2001 में और पद्मश्री मिला 1991 में। ओके, नेक्स्ट है which musical instrument is Ustad Rahman Khan related? तो उस्ताद रहमान खान का संबंध है आपका पखवाज से, तो ये ढोलक की तरह ही दिखती हैं, ठीक है, और असल में ये ढोलकी ही हैं। कुछ और भी आएगा इसमें, बीच में इनका कलर चेंज हो जाएगा, अभी आपको नेक्स्ट में दिखाऊंगा। वेल, ये है पखवाज। यहाँ पे आप देखेंगे कुछ अदर पखवाज प्लेयर्स जो हैं आपके पास तोताराम शर्मा, गोपाल दास, पंडित अयोध्या प्रसाद और बाबूराम शंकर। नेक्स्ट में आप देखेंगे Kishan Maharaj is related to which musical instrument? तो हेयर is the answer, ये बजाते थे तबला, ठीक है। पंडित किशन महाराज, ये इनका संबंध तबले से है और ये बनारस घराने से संबंधित हैं, इसको याद रखना, जितने भी घराने हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। वहीं आप देखेंगे तो 1973 में इनको पद्मश्री मिला था और 2002 में पद्म विभूषण। नेक्स्ट है Niru Swami Pillai is associated with which musical instrument? तो हेयर the answer, ये बजाते थे नाद स्वरम, ठीक है। ये शहनाई जैसा ही है पर शहनाई नहीं है, थोड़ा सा आगे से पतला ही है, कंटिन्यू पतला चल रहा है। तो नाद स्वरम ये प्लेयर हैं आपके जो बजाने वाले कुछ एक्स्ट्रा, इसमें आपका नाम है शेख चिन्ना मौलाना और राज रत्न पिल्लई, ठीक है, इनके कुछ स्पेशल नाम है अलग से। यहाँ पे जैसे ये वाला बता रहा था मैं आपको, यही है वो। Doctor Jagdish Singh is related to which musical instrument? तो इसका आंसर है मृदंगम। ये मृदंगम है। मृदंगम की पहचान यही होती है कि इसका जो ये साइड वाला कॉर्नर है ना, ये थोड़ा डार्क होता है, बीच में बजाने वाला पोर्शन होता है इसमें। जबकि जो आपका ये था, इसमें आप देखेंगे ये कंटिन्यू, हमने इसको दिखा था ना अभी, ये वाला, इसको देखेंगे तो ये है आपका पखवाज। ये कंटिन्यू इसमें देखेंगे तो बीच में कोई लेयर नहीं है, डायरेक्ट बजाने का सिस्टम इसमें दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ देखेंगे, दोबारा बैक आते हैं। तो डॉक्टर जगदीश सिंह किन का संबंध किससे है? ये है आपका मृदंगम। यहाँ पे आपने देखा मृदंगम प्लेयर जो है आपके पास कुछ एक्स्ट्रा, वो है आपके पास ठाकुर भीकम सिंह, शिव रमन, के वी प्रसाद और एस वी राजराव। नेक्स्ट है Annapurna Devi is related to which musical instrument? तो इनके हाथ में ही है वो, ये है सुरबहार सितार। यहाँ पे आप देखेंगे अन्नपूर्णा देवी जी को, ये इनको अवार्ड मिला था पद्म भूषण 1977 में। ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि उस टाइम ऐसे अवार्ड मिलना बहुत बड़ी बात हो जाती थी। ओके, तो सुरबहर ये सुरबहर सितार है जिसको ये बजाती हैं या बजाती थीं, माफ़ करें। तो सज्जन हुसैन खान, सज्जन हुसैन भी हैं अनदर पर्सन जो इसे ही बजाया करते थे। नेक्स्ट है T N Krishnan is associated with which musical instrument? तो here is the answer, ये बजाते हैं वायलिन। ठीक है, अदर प्लेयर जो इसका यूज़ करते हैं या इसको बजाते हैं उनमें फेमस नाम है आपके पास doctor N Rajan, Vishnu Govind Jog, L Subramaniam और संगीता राजन। नेक्स्ट आप देखेंगे U Srinivas is associated with which musical instrument? तो यू श्रीनिवास जो हैं ये बजाते हैं आपके पास मैंडोलिन। तो यहाँ होता है इस वीडियो का एंड। होप सो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.